अदानी इलेक्रिसिटी की E-NASH रेजिस्ट्रेशन प्रोसेस में आपका स्वागत है आज हम E-NASH रेजिस्ट्रेशन इस्तमाल करने के फाइदों के बारे में जानेंगे Electronic Billing ने पूरी दुनिया में Financial Management को बदल दिया है और हर पल बदलती इस दुनिया को तरक्की की रहा पर ले गया है हम 24-7 बिलिंग की सेवा पेश करते हैं E-NASH का मतलब है Electronic National Automated Clearing House ये ग्राहकों को उनके बैंक हातों के जरिये Auto Debit बुकतान की सुविधा देकर Digitization और Electronic Billing की सेवा पेश करता है E-NASH Registration के फाइदों में ये चीज़े शामिल हैं आपको इस सेवा को रेजिस्टर करने के लिए Customer Care Center जाने की जरुरत नहीं है Automated मासिक भुकतान, समय और महनत की बचत और Digital भुकतान करने की वजह से 0.25% की छूट शर्ते लागू E-NASH को रेजिस्टर करने के लिए हमारी वेबसाइट www.adanielectricity.com slash E-NASH Registration पर जाएं अपना अकाउंट टंबर डालें और कैपचा की जरीए उसे वैलिडेट करें वैलिडेशन के बाद आपको अपने खाते की जानकारी दिखेगी इसे वैलिडेट करें और Zip-NASH पेज़ पर जाएं Zip-NASH पेज़ पर अपने बैंक की जानकारी दें और आवेदन सब्मिट करें NPCI से आवेदन को मनजूरी मिलने के बाद आप E-NASH क्राहक के तौर पर रेजिस्टर हो जाएंगे आप अपने मोबाइल एप से भी E-NASH के लिए रेजिस्टर कर सकते हैं Login करें और E-NASH के लिए रेजिस्टर करें पर क्लिक करें Registration करें पर क्लिक करने के बाद आपको अगले पेच पर E-NASH के काम करने के तरीकों की जानकारी मिलेगी इसे पढ़ें और आगे बढ़ें पर क्लिक करें फॉर्म पर अपने बैंक की जानकारी भरें और कन्फर्म करने के लिए जिप नैश पेज पर जाएं E-Nash बिजली बिल भुकतान को आटोमेट करने का आसान और सुरक्षित तरीका है आज ही रेजिस्टर करें और इलेक्ट्रोनिक बिलिंग के फाइदों का आनंद उठाएं तो QR कोड को अभी स्कैन करें